हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Ayurveda beauty junction में। दोस्तों, परमपिता परमात्मा से हम आपके अच्छे स्वस्थ व सुखद जीवन की कामना करते हैं। दोस्तों, जिस औषधि के विषय में मैं आपको आज बताने जा रहा हूं वह बहुत ही रामबाण औषधि है। उस औषधि के विषय में जानकर विज्ञान जगत भी हैरानी में पड़ गया था। दोस्तों, उस औषधि का पत्ता, जड़, पत्तियां, फल सभी हमारे लिए रामबाण औषधि का कार्य करते हैं। उस औषधि के विषय में बताने से पहले साथियों आपसे कहना चाहूँगा, यदि आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं। जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आपको तुरंत प्रभाव से मिल सके। साथियों शुरू करते हैं। उस औषधि का नाम है अमरूद। जी हाँ साथियों, अमरूद। अमरूद उन व्यक्तियों के लिए रामबाण औषधि का कार्य करता है जिन व्यक्तियों को लंबे समय से खांसी की समस्या होती है तथा उनकी खांसी किसी भी प्रकार के टॉनिक से नहीं जाती है। यदि वो व्यक्ति कच्चे अमरूद लेकर उसे अच्छी प्रकार से अग्नि में भूनकर खाते हैं तो वह अपनी इस समस्या से बिल्कुल निजात पा सकते हैं। वह अपनी खांसी को बिल्कुल जड़ से समाप्त कर सकते हैं। साथ ही मैं आपको बता दूं, जिन व्यक्तियों के दांतों में पीले पड़े हुए हैं, जर्दा, गुटखा, तम्बाकू खाने से उनके दांतों से बदबू आती है तथा पीलेपन की समस्या उनके दांतों में बहुत ही ज़्यादा है। यदि वो व्यक्ति अमरूद की पत्तियों को जलाकर उसका पेस्ट बनाकर उसे करते हैं तथा अमरूद की टहनी की दातुन करते हैं तो वह अपनी इस समस्या से बिल्कुल निजात पा सकते हैं। यह उनके लिए रामबाण औषधि का कार्य करती है। साथ ही मैं आपको बता दूं, जिन व्यक्तियों के दांतों में दर्द रहता है, यदि वो व्यक्ति अमरूद की टहनी का अर्क निकालकर, अमरूद के फल का अर्क निकालकर अपने दांतों और दाढ़ों में उसकी मालिश करते हैं तो वह अपनी इस समस्या से बिल्कुल निजात पा सकते हैं। यह उनके लिए रामबाण औषधि का कार्य करती है। धन्यवाद साथियों। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।